ब्लॉकबस्टर मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें NH Studioz और बेल आइकॉन दबाएं।
तुमने मेरी कहानी तो पूरी सुन ली है, अब मैं तुम्हें एक अदद फुटनोट सुनाता हूँ। फुटनोट यह है कि आम आदमी के खून की तरह मेरा खून भी लाल ही है, ब्लू नहीं।
<laughs> Don't talk rubbish. मैं तो खानदान वानदान और बैकग्राउंड वैकग्राउंड के चक्कर में पड़ती ही नहीं। असल चीज तो आदमी है, the individual. मैं गंगा जमुना बैकग्राउंड वाले बहुत से लिटरों को जानती हूँ। उनके ब्लू ब्लड से इतनी बदबू आती है कि तुम मिनट भर उनके पास ठहर नहीं सकते।
यानी I have a chance?
यानी you have more than a chance. You are a fighter यार। और मैं अभी अपनी स्टेटमेंट पर एक किस किसी लगाने को भी तैयार हूँ।
किस को तो अभी टाली जाओ, क्योंकि मुझे अभी एक किस से ज्यादा एक केस की जरूरत है।
केस? तुम मेरे किस पर एक केस को प्रेफरेंस दोगे?
वो केस तो मेरा हो ही चुका है, राइट? मगर अभी मैंने उस केस पर अपना हक कहां साबित किया है? यह तो साबित कर लेने दो कि मैं एक फाइटर हूं, और यह साबित करने के लिए मुझे एक ऐसा केस चाहिए जो मेरी वकालत को अपने पैरों पर खड़ा कर सके।
पैरों पर खड़ा कर सके? I've got it.
Got it? Got what?
I mean पैर, एक case. Case of the missing feet. Hi everybody. Grandpa, ये है मेरे दोस्त वासुदेव गुजराल।
नमस्ते।
ये बोल नहीं सकते। और ये है मम्मी, ये देख नहीं सकती। और ये है,
इन्हें तो मैं पहचानता हूँ, यह तुम्हारी डांस टीचर जुड़ी। हाय जुड़ी। याद है पहली बार जुड़ी ने कहा था that we are made for each other, और जुड़ी जैसी तुमने कहा था मैं तड़ से मान गया। So Judy, how's life? How's your dancing life?
Life, dancing life.
Sorry Judy, मगर मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं कही।
जूडी की जिंदगी से डांस निकल चुका है वासु।
मगर मगर ये हुआ कैसे?
एक drunk ट्रक ड्राइवर इसे कुचलता हुआ निकल गया। ये चार घंटे तक वहां पड़ी रही। फिर कहीं पुलिस आई और इसे अस्पताल ले गई। जब इसे होश आया तो इसकी टांगें काटी जा चुकी थी। इन्होंने तो पुलिस को ट्रक का नंबर भी बताया, मगर पुलिस दूसरे जरूरी काम में उलझी हुई थी। मैंने भी जिद पकड़ ली कि ये केस यही नहीं खत्म होगा और अल्टीमेटली पुलिस को ये केस कोर्ट तक ले जाना पड़ा। मगर सामने वाले बहुत पैसे वाले थे। जज पर दबाव पड़ा और जज ने जूडी की कटी हुई टांगों का कॉम्पेंसेशन बीस हजार ठहराया। अगर ये कॉम्पेंसेशन ठीक है तो कोई बात नहीं, ठीक नहीं है तो फिर लड़ो ये केस। लड़ोगे?
हाँ लड़ूंगा और जीतूंगा भी। जूडी, इस एक्सीडेंट का कोई गवाह है?
हाँ वासु, हाँ, दो गवाह हैं, एक वैश्या और एक उसका ग्राहक। वो बेचारी गाड़ी से उतरकर आई भी और उसका ग्राहक पुलिस लेने गया, मगर वो आया ही नहीं। उसके बाद वो बेचारी वैश्या ने पुलिस को खुद इन्फॉर्म किया।
तो क्या वो गवाही देने आई थी?
क्या बात करते हो वासु, जो लोग जज पर दबाव डाल सकते हैं वो भला एक सड़क छाप वैश्या को गवाही देने देंगे?
नहीं नहीं नहीं, फिर जूडी के वकील को गवाही लेना नहीं आएगा। जूडी, एफ I R किस पुलिस स्टेशन में लिखवाई गई थी?
Nagpada police station.
Nagpada.
उस वैश्य का पता तो मैं आपको बतला दूंगा मिस्टर गुजराल, मगर मेरी मानिए तो आप इस केस में हाथ मत डालिए।
क्यों?
क्योंकि रत्नाबाई को आप नहीं जानते, उसकी ताकत और उसकी पहुंच को मैं अच्छी तरह जानता हूं।
रत्नाबाई जो कुछ भी हो, कानून से बड़ी तो नहीं होगी इंस्पेक्टर सामंत।
पता नहीं।
खैर, उनका कद नाप कर आपको बता दूंगा। फिलहाल आप मुझे उनका पता बताइए।
देखो साहब, वो हरामी असली पुलिस वाला अफसर है, बीवी बच्चे वाला भी है। वो साला ट्रक ड्राइवर को पहचान लिया था, अपना इज्जत बचाने को भाग गया था सेठ।
अच्छा,
घरवाली को कैसे बोलता मेरे साथ उस टाइम क्या कर रहा था। ये इज्जत भी बड़ी लफड़े वाली चीज है सेठ।
उसका नाम क्या है और रहता कहाँ है?
यरवड़ा जेल में ड्यूटी कर रहा है, नाम धनीराम है, पंद्रह लाख खर्चता इसने।
Vasudev Gujral.
Please sit down.
Thank you.
हाँ तो कहिए मिस्टर गुजराल, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ?
एक केस के सिलसिले में आपको थोड़ा सा कष्ट देना था।
मुझे?
जी हाँ, क्योंकि आप चश्मदीद गवाह हैं।
मैं बॉम्बे के किसी केस में चश्मदीद गवाह हूँ।
That's right,
चश्मदीद गवाह होने का मतलब यह कि केस क्रिमिनल है।
that's right.
क्या केस है?
पहले आप मुझे ये बताइए कि आप चंपा नाम की किसी I mean सड़क छाप लड़की को जानते हैं?
It's none of your business Mister Gujral.
That's right mister Vinayak, मगर इन that case मुझे आपको समन करना पड़ेगा और वो मैं करना नहीं चाहता, क्योंकि कुछ ही दिनों में आप रिटायर होने वाले हैं और आपका सर्विस रिकॉर्ड बेदाग है। मिस्टर विनायक, मैं अपना होमवर्क करके आया हूं, मुझे आपसे सिर्फ इंफॉर्मेशन चाहिए और वो भी ऑफ the record, वरना खामखा आपकी घरेलू जिंदगी गड़बड़ हो जाएगी।
Thank you.
Mister Vinayak, कुछ दिनों पहले आपने ग्रांट रोड पर एक कार एक्सीडेंट देखा था,
ग्रैंड रोड पर?
याद कीजिए, चंपा भी आपके साथ थी। गलती उस घायल होने वाली औरत की थी या उस ड्राइवर की?
ड्राइवर की।
Are you sure?
Hundred percent.
कानून मुर्दा लफ्जों का ढेर नहीं your honour. कानून आंखों पे पट्टी बांधे, हाथ में तराजू लिए खड़ी कोई मूर्ति भी नहीं है। कानून समाज की जीवन प्रणाली है, समाज की शह रग है। मैं ये सब इसलिए कह रहा हूं your honour क्योंकि इस केस में कानून ने अन्याय ही नहीं बल्कि अपना अपमान भी किया है।
मिस्टर गुजराल, आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की सीमा रेखा तक आ चुके हैं।
सच कभी अदालत की तौहीन नहीं कर सकता your honour, लेकिन आप पहले पूरा सच तो सुन लें। आपने उस लड़की की हालत नहीं देखी जिसकी फरियाद लेकर मैं आपके पास आया हूं। वो एक डांसर थी, डांसिंग उसकी जिंदगी थी और उसकी रोजी भी। उसके घुंघरू उसके खानदान का पेट पालते थे, उसके घुंघरू उसके छोटे भाई बहन की स्कूल की फीस देते थे, अंधी मां की दवाई का दाम देते थे, घर का किराया देते थे, बिजली का बिल देते थे। लेकिन your honour, घुंघरू पहनने के लिए तो पैरों की जरूरत होती है, जो अब जूडी के पास नहीं है। इसलिए मैं अदालत को यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि उस एक्सीडेंट में जूडी की टांगें नहीं कटी थी, उस एक्सीडेंट में जूडी की खानदान की जिंदगी कट गई थी। एक खानदान की जिंदगी का मुआवजा सिर्फ बीस हजार, सिर्फ बीस हजार your honour.
But mister Gujral,
Your honour, मैं यहां मुआवजा मांगने नहीं आया हूं, मैं यहां इंसाफ की तलाश में आया हूं, क्योंकि इंसाफ ही उस औरत के जख्मों का मलहम बन सकता है।
मगर कानून सिर्फ कटी हुई टांगों का मुआवजा दे सकता है मिस्टर गुजराल।
मैं मानता हूं your honour, मगर पहले उस पैर की कीमत तय करनी पड़ेगी। एक डांसर की पैर की कीमत क्या हो सकती है your honour? एक डांसर की पैर की कीमत तो कोई बिरजू महाराज ही तय कर सकते हैं।
मैं समझता हूं mister Gujral, I understand.
No your honour, you still don't understand. अब तक इस अदालत ने मिस जूडी को देखा ही नहीं, इसलिए मैं दरख्वास्त करूंगा कि यह अदालत एक कमीशन बनकर मिस जूडी के घर चले और देखे कि उस घर में मिस जूडी के कटे हुए पैरों का क्या मतलब है, और उन कटे हुए पैरों का मतलब समझ लेने के बाद यह अदालत मिस जूडी के लिए कोई मुनासिब मुआवजा तय करे। That's all your honour.
ये तुमने क्या किया मम्मा? दवा तो बह गई।
इसमें तो अभी दो दिन की दवा थी बेटी। अरे मैं कहती हूँ छोड़ मेरी आंखों को, मैं तो इस डर से मरती भी नहीं कि मेरे बरियल का खर्चा कहाँ से आएगा। सात रुपये अस्सी पैसा फेंकने की कोई जरूरत नहीं, मैं तो अंधी ही ठीक हूँ।
यस मम्मा, तुम अंधी ठीक हो, मैं लंगड़ी ठीक हूँ, और ग्रैंडपा ग्रैंडपा गूंगे ठीक है, मगर टोनी, जॉनी और लीजा के लिए क्या ठीक रहेगा? वैसे स्कूल से इन तीनों का नाम कट चुका है। खैर टोनी और जॉनी किस्सा विसा काट के जी लेंगे, मगर लीजा, लीजा क्या करेगी मम्मा, क्या करेगी?
अब अंदर चलें your honour.
By God mister Gujral, ये जिंदगी तो कोई दस मिनट भी नहीं जी सकता।
You wrong your honour, ये जिंदगी तो ये लोग जिंदगी भर जिएंगे। चलिए
एंड you,
मैं बाद में आऊंगा।
excuse me.
जज साहब, आप प्लीज जज साहब हम पर दया कीजिए। मुझे मालूम है कि छह महीने का किराया देना बाकी है। मैं कुछ ना कुछ करके ये किराया अदा कर दूंगी सर।
आप लैंडलॉर्ड को इतना बता दीजिए कि जूडी एक मजबूर छोकरी है। बस सर, मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए प्लीज।
नहीं नहीं, मैं तुम्हें यहां से निकालने नहीं आया हूं। मैं तो तुमसे ये कहना चाहता हूं कि तुम्हें वाकई कम मुआवजा मिला था। तुम्हें कम से कम पांच लाख मुआवजा मिलना चाहिए ताकि तुम अपने खानदान समेत इज्जत के साथ जी सको, अपनी मां का इलाज करवा सको, अपने भाइयों और बहनों को अच्छी एजुकेशन दे सको।
Thank you sir, thank you very much.
मेरा शुक्रिया मत अदा करो जूडी, अपने वकील मिस्टर वासुदेव गुजराल का शुक्रिया अदा करो जो मुझे यहां लाए। Thank you mister Gujral.
Thank you sir.
मेरे ख्याल में तो पांच लाख ठीक रहेगा mister Gujral.
Yes sir. Okay.
Thank you, thank you.
वो दो टके का वकील कौन है जिसने हम पर पांच लाख रुपए का जुर्माना ठुकवा दिया?
कोई नया छोकरा है सरकार।
तो खरीद क्यों नहीं लिया उसको?
तब किसको पता था सरकार कि वो इस केस का गड़ा मुर्दा उखाड़ कर जूडी को पांच लाख रुपए कॉम्पेंसेशन दिलवाएगा।
और सुना है कि वो छोकरा बिकाऊ भी नहीं है।
बिकाऊ नहीं है तो खर्च कर दो साले को। एक ससुरी नाचने वाली की टांगों के लिए पांच लाख।
मुबारक हो रवि यादव, आज फिर दो सौ बारह से तुम रवि यादव हो रहे हो। तुम्हें तुम्हारी पहचान वापस मिल रही है।
बारह बरस के बाद रवि यादव का नाम सुना है साहब। कुछ दिन तो लगेंगे ये समझने में कि ये नाम मेरा ही है।
लेकिन कम से कम दिन लगाना, जल्द से जल्द ये भुलाने की कोशिश करना रवि यादव कि बारह साल तक तुम सिर्फ दो सौ बारह रहे। अब तुम्हारा क्या इरादा है?
अपने रोहन को खोजना है साहब। आप तो जानते हैं उसके सिवा मेरा कोई है ही नहीं। आपने भी तो उसका पता लगाने की कितनी कोशिश की थी।
हाँ, न तुम्हारी मालकिन का पता लगा और न ही तुम्हारे भाई का। मगर हैरानी की बात यह है कि इस तरह दो जीते जागते लोग लापता कैसे हो गए?
अब तो मैं रवि यादव बन चुका हूं ना साहब, मैं ढूंढ लूंगा उनको।
Oh Vasu, you are really great. Judy और उसकी फैमिली को तो तुमने दूसरी जिंदगी दी है, and for that I must thank you.
खाली शुक्रिया से काम नहीं चलेगा।
अरे भाई, शुक्रिया की गिफ्ट रैपिंग तो की नहीं जा सकती।
की जा सकती है।
वो कैसे?
होठों पे पेस्ट कर दो।
ओह कम ऑन यार।
मैं जाता तो तुम जरूर घपला करोगी।
पर मैंने वादा क्या किया था?
तुमने कहा था मेरा मुंह चूमने को जी चाहता है। मैंने कहा था कि केस दो तो मैं केस दूंगा। अब क्योंकि मैं वो केस जीत चुका हूं इसलिए मैं अब किस दूंगा नहीं बल्कि किस लूंगा। अंडरस्टैंड?
अरे किस कोई चेंज थोड़ी है कि आदमी जेब में हाथ डाले और निकाल कर दे दे। और मैं क्या पागल हूँ कि किस लेने देने की बात करूंगी? आपने ख्वाब देखा होगा मिस्टर वासुदेव गुजराल, और आप तो अच्छे खासे लॉयर है, सबूत और गवाह की बात हमेशा करते रहते हैं। और आपके पास इस बात का कोई सबूत है कि मैंने ऐसा वादा किया था? कोई आई विटनेस है?
विटनेस तो है your honour, मगर गूंगे हैं, बोल नहीं सकते। एक्चुअली चार चार विटनेस हैं, फोर।
और चारों के चारों गूंगे हैं। कौन है वो?
मेरे और आपके कान, जिन्होंने ये किस वाली बात सुनी थी।
मैं इन गवाहों को नहीं मानती।
है?
ये धोखेबाज, you cheat.